Friends, welcome to golden career. IBPS and SBI PO की interview classes चल रही हैं, पार्ट 25 है। इस वीडियो में हम बात करेंगे PROMISSORY NOTES के बारे में, ये क्या होते हैं और interview में इससे रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो अगर अभी भी आपने interview क्लासेस ज्वाइन नहीं की है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लीजिए, तभी आप सारी वीडियोस पूरी देख पाएंगे और interview की अच्छे से प्रिपरेशन कर पाएंगे। एंड जब आप एक बार लॉगिन कर लेंगे पोर्टल पे तो कुछ ऐसे पोर्टल ओपन होगा। जब परचेज करने के बाद आप लॉगिन करेंगे, ये सारी हमने पीडीएफ्स प्रोवाइड की हुई हैं, साथ में interview वीडियोस। जब जाएंगे तो यहाँ पर देखिए ये सारी वीडियोस हैं जो फुल लेंथ वीडियोस हैं अब यहाँ पर, तो इनको आप देखिएगा। एंड चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं PROMISSORY NOTES क्या होते हैं। देखिए, मैंने नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट जब पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि, आ, आपके तीन तरह के एनआई, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जो कि आपका चेक हो गया, PROMISSORY नोट हो गया और बिल ऑफ एक्सचेंज हो गया। ठीक है, तो पहला हम यहाँ पर बात करते हैं PROMISSORY नोट के बारे में। Promise, PROMISSORY NOTES, promise, promise मतलब क्या हुआ, वादा करना, इस तरह से। ठीक है, तो अगर हम इसकी हिंदी में बात करें तो इसका हिंदी में मतलब हुआ वचन पत्र। ठीक है, ये क्या है, वचन पत्र। ठीक है, आ, तो अगर हम इसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन की बात कर लें तो as per section 4 of the NI act, मतलब एनआई एक्ट के सेक्शन 4 में जो लिखा हुआ है कि a promissory note is an instrument in writing, मतलब PROMISSORY नोट क्या है, एक तरह का इंस्ट्रूमेंट है, पेपर है राइटिंग में। ठीक है, containing an unconditional undertaking signed by the maker to pay a certain amount of money only to or to the order of a certain person or to the bearer of instrument। मतलब PROMISSORY नोट एक तरह का इंस्ट्रूमेंट है राइटिंग में, मतलब ओरल जो है वो नहीं माना जाएगा, जो एक, एक अनकंडीशनल अंडरटेकिंग देता है, कोई एक साइन करता है बंदा जो PROMISSORY नोट इशू कर रहा है कि भैया आप इस सर्टेन पर्सन को हम इतने पैसे देंगे, ठीक है, या फिर, आ, बियरर को, मतलब जिसके पास वो नोट होगा उसको इतने पैसे मिलेंगे। ठीक है, तो बेसिकली अगर हम बात करें तो PROMISSORY नोट क्या होता है, एक पेपर होता है राइटिंग में जिसमें एक प्रॉमिस होता है कि इतने पैसे जो है सर्टेन पर्सन को सर्टेन स्पेसिफाइड डेट में दिए जाएंगे, मतलब एक प्री स्पेसिफाइड डेट में इतने पैसे दिए जाएंगे। ठीक है, ये वैलिड होता है। अब हम अगर बात करें कि, अ, जो मैंने बोला कि to the bearer of instrument, ठीक है, मतलब जो भी ये इंस्ट्रूमेंट लेकर आएगा, लेकिन अगर हम बात करें इंडिया में तो इंडिया में जो है बियरर, अ, PROMISSORY नोट, पीएन लिखूंगा मैं हर जगह, बियरर PROMISSORY नोट जो है वो वैलिड नहीं है इंडिया में, ये इनवैलिड है। अब पूछोगे भैया क्यों इनवैलिड है, तो बियरर PROMISSORY नोट जो है वो सिर्फ और सिर्फ आरबीआई के द्वारा इशू किए जाते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। ठीक है, आ, ये नेसेसरी है किसके लिए, ये इफेक्टिव सर्कुलेशन ऑफ करेंसी, मतलब करेंसी को सर्कुलेट करने के लिए एसबीआई इशू कर, इशू करता है। आप देखोगे ना नोट पे क्या लिखा होता है, नोट पे लिखा होता है मैं धारक को इतने रुपए अदा करने का वचन देता हूं। आपने देखा है कभी नोट में लिखा होता है? ठीक है, तो आरबीआई जो है वो बियरर PROMISSORY नोट इशू करता है in the form of Indian currency.
ठीक है, जो इंडियन करेंसी के फॉर्म में इशू करता है, ठीक है। इसलिए एनआई एक्ट में जो करेंसी है उसको एक्सक्लूड कर दिया गया है, किससे? नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट से। तो अब जो पैसा है वो एक तरह का बियरर PROMISSORY नोट है, लेकिन जो आपका एनआई एक्ट है उसमें इसको एक्सक्लूड कर दिया गया है। तो अगर एक तरह से माने हम तो नोट जो है वो एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नहीं है। अब चूंकि इसको एनआई एक्ट से एक्सक्लूड कर दिया गया है कि PROMISSORY नोट ये नहीं होगा, इसलिए इसको जो है, जो आपकी करेंसी है इसको इंक्लूड किया गया है इंडियन करेंसी एक्ट में, इंडियन करेंसी एक्ट, ठीक है। तो ये हो गया आपका इंडियन करेंसी एक्ट भी आपने यहाँ पर देख लिया। वैसे तो इतना इंपॉर्टेंट एक्ट नहीं है, लेकिन देखते हैं अगर लास्ट तक टाइम बचता है तो इंडियन करेंसी एक्ट पे भी एक वीडियो दे देंगे। अब इस वीडियो में हम क्या देखेंगे, इस वीडियो में हम देखेंगे कि भैया एसेंशियल फीचर क्या होते हैं PROMISSORY नोट के, PROMISSORY नोट पे क्या-क्या होना चाहिए, ठीक है। एंड क्या यहाँ पर ओरल कंसेंट माना जा सकता है, नहीं माना जा सकता है, किस तरह का प्रॉमिस होना चाहिए, ठीक है। एंड कंडीशन हो तो कैसी हो सकती है, अनकंडीशनल वैसे होना चाहिए, लेकिन कंडीशन हो तो कैसी हो सकती है। और यहाँ पर जो मेकर है वो कहाँ साइन करेगा, फ्रंट पे करेगा, रियर पे करेगा, PROMISSORY नोट दिखने में कैसा होता है उसकी भी हम बात करेंगे। PROMISSORY नोट जो होना चाहिए वो सर्टेन होना चाहिए, सर्टेन मतलब क्या है इसकी हम बात करेंगे। एंड PROMISSORY नोट जो इशू किया जाता है वो सिर्फ और सिर्फ पैसे के लिए इशू किया जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप बोल दोगे भैया हम इनको एक किलो सेब देंगे तो वो वैलिड नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैच्योरिटी डेट क्या हो सकती है, स्टैंप कौन सा लगेगा, कितना, ठीक है, रेवेन्यू स्टैंप लगेगा या स्टैंप पेपर लगेंगे, ड्रॉर पार्टी होती है, एक पेई पार्टी होती है, तो ये सब चीज़ें हम यहाँ पर अब इस वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। तो पहले हम डिस्कस करते हैं क्या कि फीचर क्या होते हैं आपके PROMISSORY नोट के। तो देखिए PROMISSORY नोट फीचर्स में लिख रहा हूं, फीचर्स नंबर पहले की बात करें हम तो प्रिंटेड या फिर रिटन एग्रीमेंट होगा, ये एक रिटन एग्रीमेंट होगा। PROMISSORY नोट जो है शुड बी इन राइटिंग होना चाहिए एंड एक जो ओरल प्रॉमिस है पैसे देने का वो यहाँ पर कंसीडर नहीं किया जाएगा कि आपने बोल दिया भैया मैं आपको कल सौ रुपये दूंगा तो वो PROMISSORY नोट नहीं हुआ, it should be in writing, ठीक है। और प्री डिफाइंड अमाउंट होना चाहिए इसमें। दूसरा फीचर इसका ये है कि it is a promise to pay the money on a particular time और व्हेन डिमांडेड. मतलब आप उसमें डिफाइन करोगे कि भैया ये जब डिमांड करें तब दे दो या फिर एक पर्टिकुलर डेट को इतना पैसा मिलेगा, ठीक है। और उसमें जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट भी मेंशन किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट मेंशन नहीं कर सकते हैं उसमें, ठीक है। जैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट मेंशन कर दिया या फिर आपने PROMISSORY नोट में मेंशन कर दिया, जैसे आ, आपने मेंशन कर दिया कि I will pay rupees twenty thousand plus interest to mister X Y Z, interest rate भी मेंशन करना पड़ेगा, प्लस इंटरेस्ट ऑफ फोर परसेंट, ठीक है, to mister X Y Z on tenth October two thousand twenty two, ठीक है। ये आपने ऊपर लिख दिया PROMISSORY NOTE, एक हेडिंग डाल दी और यहाँ पे आपने साइन कर दिए, ठीक है, एंड यहाँ पे एक रेवेन्यू स्टैंप लगा दिया, उस पर साइन कर दिए, ये आपका वैलिड PROMISSORY NOTE यहाँ पर बन गया, ठीक है। तो PROMISSORY NOTE जो है एक डिफाइंड अमाउंट होना चाहिए, यहाँ पर अमाउंट डिफाइंड है भाई, इंटरेस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं, अमाउंट डिफाइंड है, ठीक है। अब आप ऐसा नहीं बोल सकते हो कि मैं इनको कुछ पैसे दूंगा, तो वो आपका वैलिड PROMISSORY NOTE नहीं है, ठीक है। Promise of pay must be expressed, मतलब आ, यहाँ पर आ, जो सिर्फ एक्नॉलेजमेंट ऑफ डेट जो है वो नहीं चलेगा, आपको प्रॉमिस करना होगा कि आप ये पैसा दे दोगे, ठीक है। आप अगर सपोज PROMISSORY NOTE में ये मेंशन कर दो कि mister X Y Z has given me rupees twenty thousand, ठीक है, या फिर आप उसमें लिख दो I am liable to pay the same amount, जो ऊपर मेंशन किया है I will liable to pay same amount, तो ये जो है इनवैलिड है, ये वैलिड PROMISSORY NOTE नहीं है। जो आप PROMISSORY NOTE लिखेंगे उसमें प्रॉमिस होना चाहिए कि I promise to pay rupees इतना, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो कि I am bound to pay X Y Z, ऐसे करके अगर आप लिखते हो तो वो चीज़ें जो है वैलिड हो जाएंगी, ठीक है। PROMISSORY NOTE में जो है आपका जो वर्ड आना चाहिए वो प्रॉमिस होना चाहिए, बाउंड होना चाहिए, मतलब आपकी आ, जो है दिखना चाहिए कि आप उसको पे करने के लिए पूरी तरह से आ, मतलब करना ही पड़ेगा, बाउंड हो पे करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है आ, जो आपका PROMISSORY NOTE है उसमें जो प्रॉमिस आप कर रहे हो वो पूरी तरह से promise should be unconditional, promise should be unconditional. अब यहाँ पर क्या होगा, आ, मतलब आप जब PROMISSORY NOTE दे रहे हो वो किसी हैपनिंग पे डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए कि मतलब ऐसा हो गया तो मैं दे दूंगा, ठीक है। कंडीशनली प्रॉमिस नोट जो होता है, कंडीशनल PROMISSORY NOTE जो होता है वो नॉट नेगोशिएबल होता है और इसलिए वो इनवैलिड हो जाएगा।